हमारे चैनल में आपका पुना स्वागत है आज, हम बॉलिवुड सुपरस्टार शाहरुक खान और निर्माता डिजाइनर गौरी खान के बेटे आर्यन खान की शांदार जीवन शैली के बारे में जान रही हैं अपने उद्यम शील्ता उद्यम से लेकर अपनी विलासितापूर्ण संपत्ती तक आर्यन खान व्यवसाई जगत और अभिजात वर्ग दोनों में लहरेंग पैदा कर रहा है आओ हम इसे नस्दीक से देखें प्रारंभिक जीवन और उद्यम शील्ता उद्यम 12 नवंबर 1997 को नई दिल्ली भारत में पैदा हुए आर्यन खान, शाहरुक और गौरी खान के सबसे बड़े बेटे हैं दक्षणी कैलिफोर्निया विश्व विद्यालय से सनातक होने के बाद उन्होंने 2022 में स्लैब वेंचर्स की सहस्थापना की और लक्षरी सामुहिक ब्रांड डियवोल लॉंच किया उनकी उद्यम शील्ता की भावना ने उन्हें अपना खुद का कपड़ों का ब्रांड स्थापित करने और लक्षरी आइटम उद्यमों में उतरने के लिए प्रेरित किया है नेट वर्थ और संपत्ती उनकी बढ़ती लोक प्रियता के साथ 2020 तक आर्यन की कुल संपत्ती लगभग 120 से 140 मिलियन डॉलर होने का अनुमान है उनके परिवार की प्रतिष्ठित हवेली मननत जो मुंबई के पौश इलाके में स्थित है गौरी खान और वास्तुकार के बीच वास्तुशिल्प सहयोग के कारण मूल्य में उलेखनिय वृद्धी देखी गई है जो 2001 में खरीद के समय 13.32 करोड से बढ़कर आज लगभग 200 करोड हो गई है डिजाइनर कैफ फकी फैशन और सहायक उपकरण आरियन खान को अकसर रोलेक्स कॉस्मोग्राफ डेटोना घड़ी पहने देखा जाता है जिसकी कीमत 9,561.08 डॉलर लगभग 7.83 लाक रुपे है उन्हें बैलेंस यागा कैजूल स्नीकर्स पहने हुए भी देखा गया है जिनकी कीमत 47,000 रुपे है कार संग्रा आरियन के पास एक प्रभावशाली कार संग्रा है जिसमें एक ओडी इच्छ है एक मर्सेडीज जी एलेस 350 डी जिसकी कीमत 70,000 रुपे है एक मर्सेडीज जी एलेस 43 मजी कूट और एक BMW 730 लडी शामिल है निशकर्ष, बॉलिवुड राजगराने के बेटे से लेकर एक उध्यमी और स्टाइल आइकन के रूप में अपनी राह बनाने तक का आरियन खान का सफर उनकी महत्वाकांक्षा और विलासिता के प्रती स्वभाव को दर्शाता है अपनी निवल संपत्ती में वृद्धी और उच्चस्तरिय संपत्ती के संग्रा के विस्तार के साथ आरियन खान निससंदेह व्यावसाई और जीवन शैली दोनों क्षेत्रों में एक ताकत बन गए है आरियन खान की ग्लैमर्स जिन्दिगी के बारे में अधिक अपडेट के लिए हमारे साथ बने रहें इस तरह की और सामगरी के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले देखने के लिए